मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज संसार भर में प्रतिदिन हजारों और लाखों की संख्या में लोग यीशु मसीह के द्वारा ईश्वर से कृपाएँ प्राप्त करते हैं। आज प्रतिदिन हजारों लाखों लोग विभिन्न प्रकार की बुराई के बंधनों से आज़ादी प्राप्त करते हैं, बड़े से बड़े रोगों से चंगाई प्राप्त करते हैं प्रभु यीशु के पवित्र नाम पर। जब हमारे जीवन में पीड़ाएँ होती हैं, समस्याएँ होती हैं, तो हम अनायास ही प्रभु के पास आते हैं। हमें प्रभु की वो वाणी सुनाई देती है, थके मांदे और बोझ से दबे लोगों, तुम सबके सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। और हम अपने जीवन के थकान के समय, बोझ के समय प्रभु के पास जाते हैं और प्रभु से कृपाएँ प्राप्त करते हैं, चंगाई प्राप्त करते हैं, बड़ी बड़ी चंगाइयाँ, बड़ी बड़ी कृपाएँ। कई लोगों का कहना है कि प्रभु के इस पवित्र वचन के द्वारा उनको चंगाई मिली है, उसके घावों द्वारा हम भले चंगे हो गए, उसके घावों द्वारा हम भले चंगे हो गए हैं। चंगाई तो प्राप्त करते हैं, लेकिन हम इस बात को नहीं जानते हैं कि उसके घावों द्वारा, यानी वे हमारे लिए घायल किए गए, उनके प्रेम के द्वारा हमें चंगाई मिली है। अंग्रेजी में कहा जाता है गॉड गिव्स एंड फॉरगेट्स, यानी परमेश्वर देता है और भूल जाता है। मैन गेट्स एंड फॉरगेट्स, यानी मनुष्य पाता है और भूल जाता है। अक्सर यही होता है, हम प्रभु के पास जाते हैं, कृपाएँ प्राप्त करते हैं, भूल जाते हैं। इस सत्य को भूल जाते हैं कि प्रभु हमको प्रेम करते हैं। अगर हमारे जीवन में प्रभु चमत्कार और चिन्ह प्रकट करते हैं, हमारे बोझ को उतारते हैं, हमें चंगा करते हैं, तो इसलिए क्योंकि वह हमको प्रेम करते हैं। आपने शायद देखा होगा, एक सुंदर सी तस्वीर है, एक कैप्शन है, खाली क्रूस है, उस पर एक कपड़ा लटका हुआ है और उसके नीचे अंग्रेजी में लिखा हुआ है, I asked Lord how much do you love me, and he extended his hands and died for me. He said this much. यानी मैंने प्रभु से पूछा कि प्रभु तू मुझे कितना प्यार करता है, और उसने अपने हाथ को फैलाया और कहा इतना, और मेरे लिए क्रूस पर अपने आप को अर्पित किया। इतना उसने हमसे इतना प्रेम किया। यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय तीन वाक्य सोलह, हम बार बार पढ़ते वचन कहता है, ईश्वर ने संसार से इतना प्यार किया कि उसने उसके लिए अपने इकलौते पुत्र को अर्पित किया, जिससे जो भी उसमें विश्वास करे उसका सर्वनाश न हो, बल्कि उसे अनंत जीवन मिले। इतना प्रेम किया। प्रभु कहते हैं मैंने तुमको इतना नहीं, इतना नहीं, बल्कि इतना प्रेम किया।
प्रभु के प्रेम का की सीमा नहीं है। हम बार बार गाते हैं ना, सीमा नहीं ईश प्रेम का, ईश प्रेम की सीमा नहीं है, थाह नहीं है, इतना प्रेम किया। यूहन्ना के पहले पत्र के अध्याय तीन वाक्य एक में संत यूहन्ना लिखते हैं, देखो पिता ने हमें कितना प्रेम किया, देखो पिता ने हमें कितना प्रेम किया। यूहन्ना का ये कहना बहुत ही गहरी बात है। यूहन्ना ही प्रभु यीशु के शिष्यों में एकमात्र शिष्य था जिसने प्रभु के सामने करीबी से उनके दुख भोग को देखा और उसमें साक्षी बना। यूदास इस्करियोती ने यीशु को पकड़वा दिया, पेतरुस ने यीशु को अस्वीकार किया, इनकार किया, बाकी सारे शिष्य भाग गए, लेकिन प्रभु यीशु के चुने हुए बारह शिष्यों में से एकमात्र यूहन्ना मां मरियम के साथ यीशु के पीछे पीछे चलता है। उसने यीशु की यातनाओं को देखा, वो यीशु के क्रूस के नीचे खड़ा था। उसने देखा कि यीशु का शरीर कैसा था, यीशु के साथ कैसा व्यवहार किया गया, कैसे क्रूस पर जड़ा गया, कैसे उनके शरीर से रक्त बहा, कैसे क्रूस पर लटकते हुए तड़प तड़प कर मर गए। ये सब देखने के बाद यूहन्ना लिखता है, देखो पिता ने हमें कितना प्रेम किया। एफेसियों के पत्र के अध्याय तीन उसके वाक्य अठारह में संत पौलुस कहते हैं, मैं उस पिता के सामने जो सभी परिवारों का मूल स्रोत है घुटने टेक कर प्रार्थना करता हूं आप लोगों के लिए कि आप सभी संतों के साथ मसीह के प्रेम की गहराई, ऊंचाई, चौड़ाई का अनुभव करें, को जाने। पौलुस कहता है कि मैं चाहता हूं कि आप मसीह के प्रेम की ऊंचाई, गहराई, चौड़ाई को जाने। हमें प्रभु के उस अनंत प्रेम को जानने की आवश्यकता है। प्रभु यीशु के असीम प्रेम को दर्शाने वाली तीन बातें आज मैं उठाना चाहता हूं। तीन बातें। पहली है प्रभु यीशु का क्रूस, दूसरा है प्रभु यीशु का रक्त, तीसरा है प्रभु यीशु का मौन। हम जानते हैं यीशु क्रूस पर मरे। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय पंद्रह वाक्य तेरह में प्रभु यीशु कहते हैं कि इससे बड़ा कोई प्रेम नहीं है कि एक मित्र अपने मित्र के लिए अपने प्राण अर्पित कर दे।
इससे बड़ा कोई प्रेम नहीं है कि एक मित्र अपने मित्रों के लिए अपना प्राण अर्पित कर दे। प्रभु यीशु ने हमारे लिए क्रूस पर अपना प्राण अर्पित किया। प्रभु यीशु का क्रूस हमारे प्रति उनके प्रेम की गहराई को दर्शाता है। क्रूस पर मरा, इसलिए हमें क्रूस पर मनन करना है, क्रूस पर मनन करना है। सबसे पहले क्रूस अभिशाप का चिन्ह था। आज हम मसीही लोग, विश्वासी लोग क्रूस को चूमते हैं, क्रूस का चिन्ह बनाते हैं, क्रूस पर विश्वास करते हैं, लेकिन क्रूस प्रभु यीशु के जमाने में आदरणीय नहीं था, उसका सम्मान नहीं किया जाता था, उसको अभिशाप का चिन्ह माना जाता था। क्रूस को अभिशाप का, श्राप का चिन्ह माना जाता था। वचन में लिखा हुआ है, विधि विवरण ग्रंथ उसके अध्याय 21 वाक्य 22 और 23 में लिखा हुआ है, यदि किसी ने मृत्यु दंड पाने योग्य अपराध किया है और काठ पर लटक कर उसका वध किया गया है, तो उसका शव रात भर काठ पर नहीं छोड़ा जा सकता है। तुम उसी दिन उसका दफन करोगे, क्योंकि जो काठ पर लटकाया गया है वह ईश्वर द्वारा अभिशप्त है। जो काठ पर लटकाया गया है वह ईश्वर द्वारा अभिशप्त है। क्रूस को अभिशाप का चिन्ह मानते थे लोग। क्रूस की ओर देखना नहीं चाहते थे लोग, क्रूस के बारे में सोचते नहीं थे, क्योंकि वह अभिशाप का चिन्ह माना जाता है। गलातियों के पत्र के अध्याय 3 वाक्य 13 में संत पौलुस कहते हैं, वह हमारे लिए श्रापित हुआ, वो हमारे लिए श्रापित हुआ, क्योंकि लिखा है जो काठ पर लटकाया गया वो श्रापित है। यीशु ने हमारे लिए श्राप को अपनाया, यीशु श्रापित हुए। यशायाह नबी अध्याय 53 उसके वाक्य 4 और 5 में वचन में लिखा हुआ है, वो हमारे रोगों को अपने ऊपर लेता था, वो हमारे रोगों को अपने ऊपर लेता था, वो हमारे ही दुखों से लदा हुआ था। जो दंड वह भोगता था उसके द्वारा हमने शांति पाई है। जो दंड वह भोगता था उसके द्वारा हमने शांति पाई है। प्रभु यीशु ने उस अभिशाप के चिन्ह को अपनाया आप और मेरे लिए। उसने हमसे इतना प्रेम किया, हमसे इतना प्रेम किया, उस अभिशाप के चिन्ह को अपनाया। क्रूस को लज्जा का चिन्ह माना जाता था, क्रूस लज्जा का चिन्ह था। देखिए, यहूदी धर्मगुरुओं ने यीशु को मार डालना चाहा। वे यीशु की शिक्षा से घृणा करते थे।
यीशु की शिक्षाओं के कारण यीशु से घृणा करते थे। यीशु के चमत्कार और चिन्हों के कारण वे यीशु से ईर्ष्या करते थे और इसलिए यीशु का विनाश करना चाहते थे। लेकिन इतना ही नहीं, उन्होंने चाहा कि यीशु को एक लज्जाजनक मृत्यु मिले। इसीलिए उन्होंने पुकार कर कहा कि उसको क्रूस दीजिए, उसको क्रूस दीजिए, उसको क्रूस दीजिए। उन्होंने पिलातुस से कहा कि आप उसे क्रूस पर ना मार डालिए। तो क्रूस को लज्जा का चिन्ह माना जाता था। इतना ही नहीं, उन्होंने यीशु को नंगा किया, निर्वस्त्र किया, लज्जित किया। यीशु को दो डाकुओं के बीच में लटकाया गया, ये दिखाने के लिए कि ये डाकुओं का बड़ा डाकू है, ये सबसे बड़ा अपराधी है। यीशु को लज्जित करने के लिए दो डाकुओं के बीच में लटकाया गया। वचन में लिखा हुआ है, यशायाह अध्याय तिरपन उसके वाक्य बारह में लिखा हुआ है, उसकी गिनती कुकर्मियों में हुई। तो यीशु को इतना लज्जित किया गया। लोग यीशु को देखकर, सुसमाचार बताता है कि लोग यीशु को देखकर सिर हिलाते थे। इतना बड़ा व्यक्ति जो अपने को ईश्वर का पुत्र कहता था, बड़े-बड़े चमत्कार और चिन्ह प्रकट करता था, देखो नंगा क्रूस पर लटका हुआ है। यीशु के देखकर वे उपहास करते थे, सिर हिलाते थे। तो क्रूस लज्जा का चिन्ह था। प्रभु यीशु ने आप और मेरे लिए उस लज्जा के चिन्ह को अपनाया। यीशु लज्जित हुए आप और मेरे लिए। दूसरा है यीशु का रक्त। यीशु घायल किए गए। यीशु का संपूर्ण शरीर घावों से भरा हुआ था। उनतालीस कोड़े लगाए जाने से उनका शरीर चीरा गया था और शरीर से रक्त बह निकला। जब आपके जीवन में कोई बीमारी आती है या किसी तरह की दुर्घटना होती है और किसी ने आपको एक दो बोतल खून दिया, आप उनके प्रति कितने ऋणी होते हैं। प्रभु यीशु ने हमारे लिए एक दो बोतल खून नहीं दिया, बल्कि संपूर्ण रक्त बहकर खत्म हुआ। इसीलिए हम लोग गाते हैं, यीशु ने अपना रक्त बहाकर हमें बचा लिया। यीशु के रक्त बह जाने से हम बचाए गए। यीशु ने हमारे लिए अपना संपूर्ण रक्त बहाया। उनका शरीर तड़प रहा था, रक्त के अभाव में तड़प तड़प कर वो मरे। यीशु के संपूर्ण शरीर से रक्त बहकर समाप्त हुआ।
अंत में वचन में लिखा हुआ है, उनकी मृत्यु के बाद एक सैनिक ने जाकर भाले से उनके हृदय को मारा, बेधा और उसमें से तनिक रक्त और जल भी बह निकला। उन्होंने अपना सब कुछ हमारे लिए अर्पित किया। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 10 वाक्य 10 में प्रभु यीशु कहते हैं, मैं इसलिए आया हूं कि उन्हें जीवन मिले, बल्कि परिपूर्ण जीवन मिले। आप और मुझे जीवन देने के लिए, जीवन की परिपूर्णता देने के लिए प्रभु यीशु ने अपने जीवन को ही बहाया, अपने रक्त को ही बहाया। पेतरुस का पहला पत्र उसके अध्याय 1 वाक्य 18 और 19 में पेतरुस कहते हैं, उनके मूल्यवान रक्त के द्वारा हमें उद्धार मिला है। उनके मूल्यवान रक्त के द्वारा हमें उद्धार मिला है। तो प्रभु यीशु का पवित्र रक्त, निर्दोष रक्त जो हमारे लिए बहाया गया, हमारे प्रति उनके प्रेम की गहराई बताता है कि उसने हमसे कितना प्रेम किया। तीसरा है यीशु का मौन। प्रभु यीशु ने सुसमाचार के द्वारा लोगों को समझाया। चारों ओर घूम घूम कर 3 वर्ष लगातार उन्होंने सुसमाचार सुनाया ईश्वर के राज्य के बारे में। लेकिन उनके दुखभोग के समय हम देखते हैं कि प्रभु यीशु पूरी तरह से मौन थे। प्रभु यीशु का वो मौन हमारे लिए एक बहुत बड़ी शिक्षा है। वे मौन थे, चुप थे। पेतरुस कहते हैं, जब उनको सताया गया था, पेतरुस कहते हैं पहला पेतरुस अध्याय 2 में उसके वाक्य 22 और 23 में, उन्होंने कोई पाप नहीं किया और उनके मुख से कभी छल कपट की बात नहीं निकली। जब उन्हें गाली दी गई तो उन्होंने उत्तर में गाली नहीं दी, और जब उन्हें सताया गया तो उन्होंने धमकी नहीं दी। उन्होंने अपने को उस पर छोड़ दिया जो न्यायपूर्वक विचार करता है। प्रभु यीशु निर्दोष थे, निष्पाप थे, उनके मुंह से कोई शब्द नहीं निकला। पूरे उनकी, उनके दुख भोग के समय हम देखते हैं कि प्रभु ने एक सिपाही से पूछा, तुम मुझे क्यों मारते हो, वरना कहीं भी कोई आवाज़ नहीं सुनाई देती है। मौन होकर प्रभु सहे। ये मौन हमारे प्रति उनके प्रेम की गहराई का एक बहुत बड़ा चिन्ह है, प्रतीक है। वचन में लिखा हुआ प-, पेतरुस कहते हैं, उन्होंने कोई पाप नहीं किया और उनके मुख से कभी छल कपट की बात नहीं निकली। जब उन्हें गाली दी गई तो उन्होंने उत्तर में गाली नहीं दी, और जब उन्हें सताया गया तो उन्होंने धमकी नहीं दी। उन्होंने अपने को उस पर छोड़ दिया जो न्यायपूर्वक विचार करता है। वो मौन रहे। यशायाह नबी के ग्रंथ के अध्याय 53 उसके वाक्य 7 में हम पढ़ते हैं, 7 में लिखा हुआ है, वो अपने पर किया हुआ अत्याचार धैर्य से सहता गया और चुप रहा। वध के लिए ले जाए जाने वाले मेमने की तरह और ऊन कतरने वाले के सामने चुप रहने वाली भेड़ की तरह उसने अपना मुंह नहीं खोला। वो मौन रहा, वो बड़बड़ाया नहीं, वो भुनभुनाया नहीं, वो कुड़कुड़ाया नहीं, बल्कि मौन होकर सब कुछ सहता रहा।
ये मौन हमारे प्रति प्रभु के उस असीम प्रेम का एक बहुत बड़ा संकेत है, चिन्ह है। मुंह नहीं खोलते हैं, चुप रहते हैं, चुपचाप सह लेते हैं। जो विश्वासी यीशु के उस मौन को देखता है, गहराई से देखता है, वो यीशु के उस असीम प्रेम को पहचान पाता है, अनुभव कर पाता है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमें बराबर ये याद करना है कि प्रभु ने हमें कितना प्रेम किया, प्रभु ने हमें कितना प्रेम किया। गलातियों के पत्र के अध्याय दो उसके वाक्य बीस के अंतिम हिस्से में पौलुस कहते हैं, इस शरीर में मेरे अस्तित्व का एकमात्र प्रेरणा स्रोत है ईश्वर के पुत्र पर विश्वास, जिसने मुझसे प्यार किया और अपने आप को मेरे लिए अर्पित किया। पौलुस कहते हैं कि मेरे शरीर में अस्तित्व का, मेरे जीने का एकमात्र कारण यीशु मसीह पर विश्वास है, जिसने मुझसे प्यार किया और मेरे लिए अपने आप को अर्पित किया। हर विश्वासी को इस सत्य को जानना है कि प्रभु ने आपको कितना प्रेम किया, प्रभु ने आपको कितना प्रेम किया और प्रभु ने आपके प्रे-, प्रति प्रेम के कारण क्या क्या नहीं किया। ये बताइए, क्या संसार में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने आपसे इतना प्रेम किया और आपके लिए इतना कार्य किया है? कोई नहीं होगा। यीशु ने अपने आप को हमारे लिए अर्पित किया। हमें सत्य को भूलना नहीं चाहिए। एक बहुत सुंदर गीत है, प्रभु ने तुमको प्यार किया, ए भाइयों याद रखो। प्रभु ने तुमको प्यार किया, हे बहनों याद रखो, मत भूलो। आइए हम उस गीत को गाएंगे। प्रभु ने तुमको प्यार किया, हे भाइयों याद रखो। प्रभु ने तुमको प्यार किया, हे बहनों याद रखो। मत भूलो प्रभु का प्यार, मत भूलो प्रभु का प्यार। प्रभु ने तुमको प्यार किया, हे भाइयों याद रखो। प्रभु ने तुमको प्यार किया, हे बहनों याद रखो। मत भूलो प्रभु का प्यार, मत भूलो प्रभु का प्यार, ओ मत भूलो प्रभु का प्यार, मत भूलो प्रभु का प्यार। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं तेरे असीम प्रेम के लिए, तेरे अथाह प्रेम के लिए जो तूने अपने क्रूस के द्वारा हमें दिखाया है। प्रभु यीशु, हम कितने स्वार्थी होते हैं, हम अपने काम के लिए तेरे पास आते हैं, लेकिन तेरे प्रेम की गहराई पर मनन नहीं करते हैं। तेरे उस असीम प्रेम की गहराई पर मनन करने के लिए हमें कृपा दीजिए यीशु। तेरे एक एक घाव, एक एक बूंद रक्त पर मनन करने के लिए हमें कृपा दीजिए यीशु। तेरे इस पवित्र क्रूस पर मनन करने के लिए हमें कृपा दीजिए यीशु। तेरे इस पवित्र मौन पर मनन करने के लिए हमें कृपा दीजिए यीशु। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद। तेरी स्तुति, तेरी महिमा, तेरी आराधना।